जिन्बधाबुर के सिंभावली छेतर की हरोडा रोड परिस्ति सर्वोदा कलोनी के रहने वाले कारपेंटर रासिव की हुई पीट-पीट कर हत्या के मामले में वर्ल्ड पीस हार्मोनी एवं इंडिया सहफी फ्रंट के राष्ट्रे अथ्थक्ष हाजी शकील सहफी शुकरव खुद देंगे लेकिन परिजनों को इंसाफ दिला कर रहेंगे इस दुरान बड़ी संख्या में उनके समर्सक भी मौजूद रहे हाजी शकील सहफी ने देश के प्रधानमंति नरिंदर मोदी और तरप्रदेश के मख्यमंतरी योगी आधितना से परिजनों को इंसाफ दिल पुत्तर परदेश के मुख्यमंतरी आधिरनिया योगी अधितना जी पर पूरा विश्वास है कि वो हमें इंसाफ देंगे हमारे बच्चे के साथ जो गल्थ हुआ है आसिफ सहफी के साथ हम उनके मांग करते हैं मुख्यमंतरी जी से कि जो कातिल है उन्हें सजा दी जाए और इनके परिवार के किसी बच्चे को नौकरी दी जाए और इनके परिवार में से एक आदमी को पांच करूर रुपे का मतलब जो है मुख्या देना चाहिए और साथ ही साथ जिस आदमी ने ये गन्योनी हरकत कि एक बच्चे की हत्या करके उसको फासी दी जाए और उसके गर पर बिल्डोजर चलाया जाए जैसे और लोगों के घर पर बिल्डोजर चला जाता है। उसने गल्द किया एक बच्चे के साथ और इनके मावापों को जो है इनसाफ दिया जाए। और इस इनसाफ के लिए मुझे अगर सुप्रीम कोट भी जाना पड़ेगा। मुझे लखनों भी जाना पड़ेगा, मुझे आदर निया मुख्य मंतरी जी से भी मिलना पड़ेगा, देश के परदान मंतरी तक भी मैं आवाज पहुचाऊँगा, मैं ये वादा करता हूँ वर्ल्ड पीस हार्मनी की तरफ से, मैं हाजी शकील सहफी चेर्मेन वर्ल पीस हार ही हैं, इस दुरान उन्होंने परिजनों को एक लाख रुपे कियार्थिक साहे ता भी दी जब शकील सहफी परिजनों का दुख जान रहे थे तो स्वजन अपनी आँखों के आसू को रोकना सके, परिजन फूट फूट करोने लेगे, इसके बाद हाजी शकील ने परिजनों को पानी पिलाया और कहा कि वह उनके साथ कंदे से कंदा मिलाकर खड़े हैं आप पानी पियो पानी प्यों करों बहन पानी पीब भीज़े ने बस आप से हो गए तो आप पानी पियो बस है ना बिल्कुल ऐसी बिल्कुल वो मत करो आपको बताते हैं चले कि 23 अकस को ठाने से 500 मीटर की दूरी पर कारपेंटर आसिफ ने महनताना मांगा था जिसके बाद पांच भाजों ने मिलकर उसे मौत के खाट उतार दिया था और पीट पीट कर उसकी हत्या की थी पलिस आरोपी आदिल शानवाज मतीन यासी नसीम को गिरफतार कर जेल भेच चुकी है